क्या आप भी अपना podcast बनाने की सोच रहे हैं, तो anchor try कीजिए, ये podcast बनाने का सबसे आसान तरीका है नमबर एक, ये free है, नमबर दो, इसमें कई सारे ऐसे tools है जो आपको अपने phone और computer पर record और edit करने की facility देते है नमबर तीन, आप अपने podcast को distribute भी कर सकते हैं, जिससे इसे Spotify और दूसरे platforms पर सुना जा सके डाउनलोड कीजिए free anchor app या visit कीजिए anchor.fm अपना podcast शुरू करने के लिए Books That Speak में आप सभी का स्वागत है पुचकू का एक नया अभियान बोल्टू, पुचकू और डोडला, इनका धुरंधर योजना विभाग एक मुहिम पर निकल पड़ा है नन्नी चिडिया के लिए एक गाने की खोज में गाने तो बहुत से मिल गए, आप कौन सा चुने? सुनते है कहानी पुचकू को गाने की तलाश ओरिजनल स्टोरी पुचकू सीक्स अ सौंग बाई प्रतम बुक्स कहानी लिखी है दिपांजना पाल चितरांकन राजीव आइप हिंदी में अनुवाद नागराज राव कहानी का वाचन असावरी दोशी अपनी कक्षा की खिडकी से पुचकू जामून के पेड को देखती है पेड इस प्रकार से अपनी शाखाओं को फैला कर खड़ा है मानो गले लगाना चाहता हो उसकी ठंडी छाया कडी धूप में भी ठंड़क देती है मगर पेड जरा नटखट है वो अपने फलों को गिराता है जो पुचकू की वर्दी पर बैंगनी धब्बे छोड़ते है पेड के पत्तों में छिपे कई पंची अपनी छिची गिराते है जो पुचकू के सिर पर पिच ऐसे करके टपक जाते है हर दिन आधी छुट्टी के समय पुचकू जामून के पेड की ओर दोड लगाती है कई बार तो डोडला तेजी से दोड कर पुचकू से भी पहले वहां पहुँच जाता है बोल्टू हमेशा आखिर में पहुँचता है उसे कोई तितली, कीडा या फूल दिख जाता है जिसे देखकर वो दोडना भूल जाता है आज तो पुचकू डोडला से भी तीन सेकंड पहले जामून के पेड तक पहुँच गई मगर ये क्या? यहां तो कोई और पहले से ही पेड के नीचे मौजूद है मगर ये है कौन? क्या ये टहनियों और पत्तियों का बना कटोरा है? और देखो, कटोरे में दो छोटी छोटी आँख और एक छोटी चोँच वाला कोई है हेलो, पुचकू बोली क्या ये पक्षी प्राचीन टेरोडेक्टाइल का बच्चा हो सकता है? डोडला ने पुचकू से पूछा उसे ऐसे बड़े शब्द बोलना अच्छा लगता है शायद ये ट्रैगन का बच्चा हो पुचकू ने कहा अबे बुद्धू, ये चीडिया का बच्चा है बोल्टू बोला, जो अब जामून के पेड़ तक पहुँच चुका था मगर चीडिया तो अलग-अलग तरह की आवाजे करती है कबुतर गुटर्गु करते है कवे काओ काओ करते है तोते टें टें करते है मोर क्यां क्यां ऐसे करते है चील चौं चौं करते है अगर ये चीडिया है तो चुप क्यों है बोल्टू ने अपना सिर खुजाया तुम जानते हो ना कि बोलने के लिए हम शब्दों का उपयोग करते है पुचकू और बोल्टू ने सिरह लाया इसी तरह पंची गाने का उपयोग करके एक दूसरे से बाते करते है शायद ये चिडिया का बच्चा अपने गाने को अभी तक नहीं जान पाया क्योंकि ये अभी बहुत छोटा है डोडला कुछ चिंतित लगा मगर बिना अपने गाने को जाने ये किसी से बात भी नहीं कर पायेगा एकदम अकेला बढ़ जाएगा पुचकू ने निश्चय किया कि ये काम धुरंधर योजना विभाग जिसे बोल्टू, पुचकू और डोडला चलाते है उनको अपने हाथ लेना ही चाहिए बोल्टू, डोडला, हम इस नन्नी पक्षी के गाने की तलाश करेंगे बोल्टू थोड़ी सी रुई लाता है डोडला एक गत्ते की डिब्बे का इंतजाम करता है पुचकू उन जगवों का नक्षा बनाती है जहां नन्नी चिडिया के लिए सही गाना मिल सकता है सबसे पहले नन्नी चिडिया और धुरंधर योजना विभाग संगीता अंटी की संगीत कक्षा में जाते है बड़ी सावधानी से पुचकू चिडिया के बच्चे को बाहर निकालती है इम्रान बासुरी बजा रहा है क्या ये तुम्हारा गाना है? पुचकू ने पूछा नन्नी चिडिया चुप रही फिर वे चिडिया को अलग-अलग कमरों में लेकर गए पियानो बज रहा है वाइलिन बज रहा है सितार बज रही है घटम बज रहा है बेंजो बज रहा है शेहना ही बज रही है गिटार बज रहा है क्या ये तुम्हारा गाना है? पुचकू ने पूछा लेकिन नन्नी चिडिया चुप है उसने पुचकू की और देखा बोल्टू ने अपना सिर्ख हो जाया डोडला उदास है पुचकू ने नन्नी से कहा चिंता मत करो हम तुम्हारे गाने का पता लगा कर रहेंगे ट्वण ट्वण डोडला ने अपने रबर बैंड गिटार पर एक नई धुन बजाई हिच हिच बोल्टू ने हिच की ली क्या ये तुम्हारा गाना है? पुचकू ने पूछा नन्नी चिडिया बस चुप थी क्या ये पुलीस की सीटी हो सकती है जूतों की चर्मर भी हो सकती है सिलाई मशीन की ठर ठर ठक भी हो सकती है या रेडियो पर सुनी जानी वाली कई आवाजे हो सकती है प्रेशर कुकर की ये वाली सीटी की आवाज भी हो सकती है पुछकु अपनी मा का मोबाईल फोन लाकर उसकी सारी रिंग टोन एक के बाद एक बजाती है और नन्नी चिडिया से पूछती है क्या ये तुम्हारा गाना है? डूडला का पेट कुड़कुडाता है वेट इफिन काना बूल गए थे न क्या ये तुम्हारा गाना है? पुछकु पुछती है घडडडडडडडडडडडडडडडडडड़ पर नन्नी चिडिया चुप रही शायद पुछकु के गली के घरों की घंटी की आवाज ये कुछ काम आए वे एक एक करके सारी घंटिया बजाते है मगर चिडिया का बच्चा बेचारा चुप है जबकि पुचकू के कुछ पडोसी शोर मचा रहे है भोजन की छुट्टी के बाद धुरंधर योजना विभाग के पास कोई जोरदार योजना नहीं बची अब क्या करे बोल्टू बोला चलो इसको अपनी वन्य जीव जन्तूओं के बारे में पढ़ाने वाली दीदी है ना उनके पास ले चलते है पुचकू ने कहा उदास मन से वे सब अध्यापक कक्ष की और चल पड़ते है जहां उन्हें जीव विज्ञान पढ़ाने वाली दीदी मिल जाती है पुचकू बोल्टू डोडला क्या हुआ तुम सब का मू की उतरा हुआ है दीदी ने पूछा हमें एक चिडिया का बच्चा मिला पर हमें उसका गाना नहीं मिल पाया उदास आवाज में पुचकू बोली हमने सब जगा डूण लिया डोडला और भी दुखी आवाज में बोला बोल्टू और भी दुखी होकर नाक सुड़क रहा था कोई बात नहीं जरूरी नहीं कि हमें हमेशा सफलता मिले दीदी ने एक रुमाल दिया पर नन्नी चिडिया को अभी तक गाना नहीं मिल पाया पुचकू रो बड़ी लेकिन आप सब तो उसके साथ है न उसे आप लोग तो छोड़ नहीं देंगे क्योंकि वो दूसरी चिडियों की तरह गान नहीं पाती दीदी ने पूछा पुचकू बोल्टू और डोडला ने अपना सिर हिलाया आपको थोड़ा धीरज रखना है दीदी ने मुस्कुरा कर पुचकू से कहा पुचकू ने नन्नी चिडिया को सावधानी से उठाया और कहा नन्नी अपनी कान खुले रखना कोई धुन अगर अच्छी लगे तो उसे अपना लेना मैं भी तुमारे साथ गाऊंगी ठीक है नन्नी चिडिया ने अपना छोटा सा सिर हिलाया और कहा जी ये सुनके तीनों बच्चे खुशी से उचल पड़े कैसी लगी ये प्यारी सी कहानी और ऐसी बहुत सारी कहानिया सुनने के लिए Books That Speak इस चैनल पर जरूर आईएगा यूट्यूब पर और अलग-अलग पॉड्कास्टिंग चैनल पर हमारी वेबसाइट है www.booksthatspeak.com मिलते हैं अगली कहानी में बाई बाई शुक्रिया